नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे कबीरदास जीवन व साहित्यिक परिचय। देखिए, कबीरदास संत काव्यधारा के प्रसिद्ध कवि हुए हैं। संत काव्यधारा निर्गुण काव्यधारा के अंतर्गत आती है। तो आइए सबसे पहले हम कबीर के जीवन के बारे में जानते हैं। इनका जन्म सन तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में या संवत चौदह सौ पचपन में हुआ। कहाँ पर? काशी नामक स्थान पर। इनके माता पिता का नाम नीरू और नीमा माना गया है। वैसे ये लोकमत के अनुसार ये माना जाता है कि नीरू और नीमा को कबीर लहर तारा नामक स्थान पर प्राप्त हुए थे। इनके असली माता पिता कौन थे ये अभी तक नहीं जान पाए हैं, ये अभी तक अज्ञात हैं। लेकिन इनकी परवरिश नीरू और नीमा, जो कि एक जुलाहा दंपति थे, उन्होंने ही की थी। कबीर की पत्नी का नाम लोई था। इनके दो संतानें थी, पुत्र का नाम कमाल और पुत्री का नाम कमाली। इनके गुरु का नाम रामानंद माना गया है और इनका देहांत सन 1518 ईस्वी में मगहर नामक स्थान पर हुआ था। ऐसे माना जाता है क्योंकि कबीर से जुड़े हुए हिंदू भी इनके उपासक थे और मुसलमान भी इनके उपासक थे, तो इनकी मृत्यु के पश्चात ये बहस हुई कि कहाँ पर इनका अंतिम संस्कार किया जाए, इनको जलाया जाए या दफनाया जाए। तो मगहर एक ऐसा स्थान था जहाँ पर ये विचारधारा प्रचलित थी कि मगहर नामक स्थान पर किसी को मुक्ति प्राप्त नहीं होती, इसीलिए देह त्याग से पहले जो कबीर हैं वो मगहर चले गए थे। और जब इनकी मृत देह के ऊपर से कपड़ा हटाकर देखा गया तो ये माना जाता है कि वहाँ पर कबीर की देह की जगह कुछ पुष्प या फूल बचे हुए थे। उन फूलों में से हिंदुओं ने कुछ फूलों को ले जाकर अपने हिसाब से उसका संस्कार किया और मुसलमानों ने अपने हिसाब से उनके अंतिम संस्कार किया। तो ये कबीर के बारे में कुछ बातें हैं जो कई पुस्तकों में पढ़ने में आती हैं। तो आइए अब इनकी रचनाओं के बारे में जान लें। वैसे तो कबीरदास जी ने ये कहा है अपने काव्य के माध्यम से कि मसी कागत छुओ नहीं, कलम गही नहीं हाथ, कि मैंने कभी भी शाही और कागज़ को छुआ नहीं और ना ही कभी हाथ में कलम पकड़ी। अर्थात वो अनपढ़, उन्होंने बताया है कि वो अनपढ़ थे। लेकिन इनके शिष्य थे धर्मदास, कबीरदास के। धर्मदास ने एक पुस्तक लिखी बीजक। इस बीजक के तीन भाग हैं और इन तीन भागों में उन्होंने साखी, शब्द और रमैनी, जो कबीरदास ने दोहे लिखे, उनको तीन भागों में संकलित किया। या लिखे क्या, जो कबीरदास ने गाए, जो कबीरदास ने वाणी के माध्यम से व्यक्त किए और धर्मदास ने जिनको सुना उन्हें उन्होंने तीन भागों में लिखा। पहला है साखी। साखी में उन्होंने कबीर की शिक्षाओं और सिद्धांतों को निरूपित किया है।
शब्द में ये शब्द गेय पद है जो गाए जा सकते हैं। आप लोग जो गुरु ग्रंथ साहिब पढ़ने वाले हैं उसमें शब्द गाए जाते हैं और उन शब्दों में कबीर के शब्द भी संकलित हैं। इनके माध्यम से कबीर के प्रेम भाव और अंतरंग साधना की उन्होंने अभिव्यक्ति की है। फिर आता है रमैनी। रमैनी एक चौपाई छंद है। इसके माध्यम से कबीर के रहस्यवादी और दार्शनिक विचारों को प्रकट किया गया है। रहस्यवाद क्या है? आत्मा और परमात्मा क्या है? मृत्यु के पश्चात आत्मा का क्या है? आत्मा परमात्मा को कैसे प्राप्त कर सकती है? इस प्रकार के जो विचार हैं वो रमैनी में संकलित हैं। तो आइए अब इनके साहित्यिक विशेषताओं के बारे में जानते हैं। कबीर ने जैसा कि मैंने बताया कि स्वयं साहित्य नहीं लिखा, लेकिन उनकी वाणी से व्यक्त जो भी साहित्य हमें प्राप्त होता है, वो जो बीजक में संकलित है, उससे हमें जो विशेषताएं मिलती हैं वो हम यहाँ पर वर्णित करेंगे। सबसे पहले है निर्गुण निराकार ईश्वर की भक्ति पर बल। जो कबीरदास हैं उन्होंने निर्गुण निराकार ईश्वर की भक्ति पर बल दिया है। वो ये मानते हैं कि ईश्वर कण कण में व्याप्त है, वो निर्गुण है और निराकार है, उसका कोई आकार नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो तो कण कण में व्याप्त है, प्रत्येक जगह ईश्वर समाया हुआ है, तो उसका कोई आकार नहीं है। उसी ईश्वर की भक्ति को वो महत्व देते हैं। दूसरा है एकेश्वरवाद। एकेश्वर यानी एक ईश्वर की विचारधारा। जो कबीर हैं वो ये मानते हैं कि जो अलग अलग देव देवताओं की पूजा की जाती है या बहुदेववाद को जो माना है वो, या अवतारवाद की जो अवधारणा है वो उसको नकारते हैं, वो उसका विरोध करते हैं। वो कहते हैं कि ईश्वर तो एक है, जो अन्य संप्रदाय या मत बन जाते हैं वो उस अक्षय विशाल ईश्वर जो एक पेड़ रूपी ईश्वर है उसकी उसकी शाखाएं हैं और उसी उनकी वो शाखाएं अलग अलग बटी हुई नहीं, उसकी जड़ एक ही है और वो क्या है? ईश्वर, अर्थात एक ईश्वर से ही सब उत्पन्न हुआ है। उसके बाद वो गुरु को महत्व देते हैं। गुरु के बारे में हमने बचपन से ये पढ़ते चले आए हैं कि आपने भी पढ़ा होगा कि कबीरदास ये कहते हैं, गुरु गोविंद दोऊ खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो मिलाए। तो वो क्या कहते हैं कि गुरु को महत्व देते हैं कि गुरु और गोविंद अर्थात ईश्वर दोनों खड़े हैं, मैं किसके पाँव को स्पर्श करूं। लेकिन कबीर निर्णय लेने में नहीं हटते और वो तत्काल निर्णय लेते हैं कि मुझे ईश्वर से पहले उस गुरु के पैरों को स्पर्श करना है जिन्होंने मुझे ईश्वर से मिलने के लिए मार्ग दिखाया है या जिनकी वजह से मैं ईश्वर को प्राप्त कर पाया हूँ। फिर है आडंबरों का विरोध। जो कबीरदास जी हैं ये बाहरी आडंबरों का विरोध करते हैं। आडंबर कौन से? जैसे मूर्ति पूजा है, नाम को जाप करना है, माला माला के माध्यम से, मणकों के माध्यम से, या किसी तीर्थ स्थान पर जाना है, या कोई व्रत करना है, रोजा रखना है, नमाज पढ़नी है, इन सब का ये विरोध करते हैं। ये मानते हैं कि ईश्वर तो मन में समाया हुआ है। अगर मूर्ति पूजा या अन्य ढोकोसले या ढोंग करके ईश्वर की प्राप्ति हो तो जैसे ये आपने पढ़ा भी होगा कि कांकर पाथर जोड़ के मस्जिद लई बनाए, ताचड़ी मुल्ला बांग दे, क्या बहरा हुआ खुदाए? कि बहरा हो गया है क्या खुदा, कि हमें उनको आवाज़ें दे देकर बुलाना पड़ता है। तो इसीलिए आडंबरों का विरोध करते हैं। फिर है जाति पाति का विरोध। जो कबीरदास हैं वो समाज में जो जाति पाति बहुत अधिक बढ़ गया था, ये जाति पाति की जो वर्ण व्यवस्था बढ़ती चली जा रही थी, उसका वो विरोध करते हैं। हिंदू और मुस्लिम आपसी भाईचारे पर बल देते हैं और ये मानते हैं कि जाति पाति समाज को तोड़ने का कार्य करती है। जाति पाति में बटा हुआ समाज कभी तरक्की और विकास नहीं कर सकता, इसीलिए वर्ग भेद का या जाति पाति का ये विरोध करते हैं। और ये मानते हैं कि जाति पाति पूछे नहीं कोई, हरि का भजे सो हरि का होई, कि उस ईश्वर के हैं हम सब, जो ईश्वर की आराधना करता है वो भगवान का हो जाता है, जाति पाति का यहाँ कोई लेना देना नहीं है। उसके बाद आता है रहस्यवाद। रहस्य यानी जो अज्ञात है, जिसके बारे में हमें अभी जानना है। रहस्य क्या है, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, हम क्या एक ही ईश्वर की संतान है, कहाँ से आए हैं, कहाँ जाएंगे, इस तरह के जो विचार हैं वो रहस्यवाद में आते हैं। जो आत्मा है वो विरहिणी नायिका के समान है और वो अपने प्रेमी या अपने पति ईश्वर को प्राप्त करने के लिए किस प्रकार प्रयास करे कि वो उसे मिल जाए। तो इस प्रकार के जो विचार हैं वो रहस्यवाद में अभिव्यक्त हुए हैं। उसके बाद है नाम स्मरण पर बल। कबीरदास ये मानते हैं कि अगर प्रभु को प्राप्त करना है, ईश्वर को प्राप्त करना है, संसार से मुक्त होना है, तो हमें नाम को स्मरण करना होगा, नाम को जाप करना होगा। जब हम नाम जाप करेंगे, चाहे कार्य कोई भी करें, लेकिन मन से जब हम ईश्वर को याद करेंगे तो वो ज़रूर हमारी सहायता करेंगे और संसार रूपी भव सागर से हमारा उद्धार भी करेंगे। उसके बाद है सदाचार पर बल। सदाचार का मतलब होता है अच्छा आचरण। अच्छे आचरण में क्या है, मन जब पवित्र होगा, झूठ ना बोलना, किसी का बुरा ना सोचना, अच्छे कर्म करना या दूसरों के कल्याण के लिए कर्म करना, वो क्या है, सदाचार। तो इस जो कबीरदास हैं वो कहते हैं कि ईश्वर उन्हीं की सहायता करते हैं जो दूसरों की मदद करते हैं या पवित्र जीवन व्यतीत करते हैं। भक्ति भावना व प्रेम भावना। देखिए भक्ति कैसी भक्ति, ईश्वर के प्रति समर्पित होकर भक्ति, ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण। पूर्ण समर्पण कब होगा? जब हम अहंकार का त्याग कर देंगे, क्रोध का त्याग कर देंगे, हमारे मन से अहम का भाव जब चला जाएगा तो वहाँ स्थान किसका आ जाएगा? प्रेम का। तो भक्ति कौन सी सफल होती है? जो प्रेम के भाव से पूर्ण होती है। जो प्रेम के भाव की भक्ति होगी वो आत्मसमर्पण की भक्ति होगी, और जब हम स्वयं को समर्पित कर देंगे तो अपने आप ही ईश्वर की प्राप्ति की जा सकती है। उसके बाद है माया के प्रति चेतावनी। माया, माया क्या है? संसारिक माया, संसारिक मोह, जो हमारे चारों ओर संसार है, जो हमें अपने में उलझाए रखता है, उसके प्रति चेतावनी देते हैं। वो कहते हैं कि जो संसारिक या भौतिक वस्तुएँ हैं वो माया है, महाठगनी है, जो हमें ठग कर इस संसार के जीवन मरण के चक्र में फंसाए रहती है। हमें इस संसार की संसार की वस्तुओं से प्रेम नहीं करना, अपितु इस मोह का त्याग करना है, इस माया का त्याग करना है, तभी हम ईश्वर के चरणों में लीन हो पाएंगे, जन्म मरण के चक्र से मुक्ति प्राप्त कर पाएंगे। नारी के प्रति दृष्टिकोण, देखिए कबीर दास जी नारी को कहीं पर कांटों की झाड़ी कहते हैं, कहीं पर नागिन के समान उसे समझते हैं, लेकिन ये नारी कौन सी नारी है? जो समाज को बुराइयां देती है, जो समाज में गंदगी फैलाती है, जो पतिव्रता नारी है, उसका स्वयं कबीरदास भी सम्मान करते हैं। तो नारी के प्रति इनके दोनों प्रकार के दृष्टिकोण रहे। जो नारी अपने कर्तव्य से विमुख हो जाती है, कर्तव्य विहीन हो जाती है, उस नारी को वो समाज के लिए अच्छा नहीं समझते। लेकिन जो नारी पतिव्रता धर्म का पालन करती है, मान मर्यादा का पालन करती है, उसे वो समाज के संतुलन का आधार मानते हैं। उसके बाद आती है भाषा शैली। देखिए कबीरदास जी स्वभाव से अक्कड़ और फक्कड़ थे, फकीर थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमना उनका स्वभाव था। तो इसी कारण इन्होंने जिस भाषा का प्रयोग किया वो जनता की भाषा है, जन भाषा है। उसमें अवधी के शब्द भी हैं, ब्रज के शब्द भी हैं, खड़ी बोली है, पूर्वी हिंदी है, अरबी, फारसी, राजस्थानी, पंजाबी, अनेक सामान्य जो बोलचाल की भाषा थी उनके शब्दों का मिश्रण किया है। इसीलिए इनकी भाषा को का, क्या कहा गया है? खिचड़ी कहा गया है। इन्होंने खिचड़ी भाषा का प्रयोग किया, खिचड़ी अर्थात मिली जुली। और इनकी जो शैली है, दोहा चौपाई शैली में इनका काव्य है, अपनी वाणी को इन्होंने प्रस्तुत किया है। जो अलंकार है, रस है, छंद है, ये सब स्वाभाविक रूप से आए हैं। इन्होंने किसी प्रकार का प्रयास नहीं किया अपने काव्य को सुंदर बनाने। भाव ही इनके काव्य का अलंकार है, भाव ही इनके काव्य का सौंदर्य है।
इसीलिए डॉक्टर जो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, वो उन्होंने कबीरदास को भाषा का डिक्टेटर भी कहा है। तो ये हमारे कबीरदास के साहित्य की विशेषताएँ हैं। उनकी जो वाणी है, उस वाणी के माध्यम से वो किस प्रकार वो समाज में या संसार में बदलाव लाना चाहते थे, वो इन विशेषताओं से हम जान सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सब समझ में आ रहा है और आगे भी आप इसी प्रकार समझते रहेंगे। मैं अपने इस चैनल पर जो आपके सिलेबस से या पाठ्यक्रम से जुड़े हुए वीडियोज़ हैं, उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूँगी, जिन्हें आप, जिनसे अन्य वीडियो आप देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।